यूपी चुनाव के मद्देनजर बीजेपी ने अपनी उम्मीदवारों की तीसरी लिस्ट भी जारी कर दी है। बीजेपी की इस सूची में 85 उम्मीदवारों के नाम शामिल हैं, जिसमें 15 महिला प्रत्याशी हैं। वहीं इससे पहले बीजेपी ने उम्मीदवारों की 2 लिस्ट और जारी की थी, जिसमें 109 प्रत्याशियों के नाम शामिल थे। बता दें कि बीजेपी की तीसरी लिस्ट में कई चौंकाने वाले नाम भी शामिल हैं। बीजेपी ने इस लिस्ट में कई बड़े नेताओं के साथ ही बागी नेताओं को भी मौका दिया है। सबसे बड़ा नाम मुलायम के समधी हरिओम यादव का है, जिन्हें सिरसागंज सीट से टिकट दिया गया है। दूसरा बड़ा नाम रायबरेली से विधायक अदिति सिंह का है, उन्हें अपने ही गढ़ रायबरेली से चुनावी मैदान में उतारा गया है। इसके अलावा बीएसपी सरकार के मंत्री रहे रामवीर उपाध्याय को सादाबाद सीट से टिकट दिया गया है। रामवीर को बीएसपी ने भ्रष्टाचार के मामले में पार्टी से निष्कासित कर दिया था, जिसके बाद उन्होंने बीजेपी ज्वाइन कर ली। बीजेपी ने मुलायम के गढ़ मैनपुरी से जयवीर सिंह को टिकट दिया है, तो बहुचर्चित सीट लखीमपुर से योगेश वर्मा को मैदान में उतारा गया है। इसके अलावा संजय गंगवार को पीलीभीत से और स्वामी प्रवक्तानंद को बरखेड़ा से उतारा गया है। बीजेपी ने इस बार 6 विधायकों के टिकट भी काट दिए हैं, जिसमें बरखेड़ा से विधायक किशन लाल राजपूत, बीसलपुर में मौजूदा विधायक रामसरन वर्मा, जसराना से विधायक रामगोपाल, शिकोहाबाद से मुकेश वर्मा, संडीला से राजकुमार अग्रवाल और हाथरस से हरिशंकर का नाम शामिल है। वहीं बीजेपी ने जिन 15 महिलाओं को अपना प्रत्याशी बनाया है, उनके नाम है रायबरेली से अदिति सिंह, हाथरस से अंजुला माहौर, तिलहर से सलौना कुशवाहा, श्रीनगर से मंजू त्यागी, महमूदाबाद से आशा मौर्य, शाहबाद से रजनी तिवारी, संडीला से अलका अर्कवंशी, छिबरामऊ से अर्चना पांडे, इटावा से सरिता भदौरिया, विधुना से रिया शाक्य, अकबर रनिया से प्रतिभा शुक्ला, कल्याणपुर से नीलिमा कटियार, राठ से मनीषा अनुरागी, नरैनी से ओम मणि वर्मा और खागा से कृष्णा पासवान। बीजेपी की इस लिस्ट में 6 ऐसे नाम शामिल हैं जिन्हें दोबारा मौका मिला है। भोगांव से राम नरेश अग्निहोत्री, छिबरामऊ से अर्चना पांडे, कल्याणपुर से नीलिमा कटियार, महाराजपुर से सतीश महाना, हुसैनगंज से राघवेंद्र प्रताप सिंह और महरोनी से मनोहर लाल मन्नू। बीजेपी की इस लिस्ट में सबसे खास बात यह है कि औरैया की बिधुना सीट से बीजेपी विनय शाक्य की बेटी रिया शाक्य को बीजेपी ने टिकट दिया है, जिनकी उम्र महज 25 साल है। इससे पहले बीजेपी ने शनिवार को 107 उम्मीदवारों की सूची जारी की थी, जिसमें सबसे चौंकाने वाला नाम मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का रहा था।